दी कपिल शर्मा शो को एक बार फिर बंद करने का फैसला। भारत के मशहूर कॉमेडी प्रोग्राम दी कपिल शर्मा शो को आर्जी तौर पर ऑफ एयर बंद करने का फैसला कर लिया गया है। 2016 में शुरू होने वाले दी कपिल शर्मा शो ने भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में अपनी मकबूलियत से अपनी अलग पहचान बनाई। शो के मेज़बान कॉमेडियन कपिल शर्मा के चुटकुले हों या फिर उनकी टीम में शामिल फनकारों की शानदार परफॉर्मेंसेज, हर कोई इस प्रोग्राम का मद्दाह है। दी कपिल शर्मा शो में आमतौर पर बॉलीवुड अदाकार अपनी फिल्मों की तशहीर के लिए शिरकत करते हैं। ये कॉमेडी प्रोग्राम अक्सर फिल्मों की कामयाबी की वजह भी बनता है, लेकिन इस हर दिल अजीज़ शो को एक बार फिर आर्जी तौर पर ऑफ एयर किया जा रहा है। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़िश्ता कुछ सालों से दी कपिल शर्मा शो को आर्जी तौर पर रोक दिया जाता है क्योंकि प्रोग्राम के मेज़बान कपिल शर्मा ब्रेक लेकर कुछ वक्त अपने अहले खाना के साथ गुजारना चाहते हैं। ताहम एक बार फिर दी कपिल शर्मा शो को आर्जी तौर पर बंद किया जा रहा है और उसकी वजह यही है कि शो में काम करने वाले आर्टिस्ट कुछ वक्त का ब्रेक ले ताकि दोबारा तरोताज़ा होकर वापस आएं और अपनी तख्लीकी सलाहियतों से शो में जान डालें। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यकम जून को दी कपिल शर्मा शो की आखिरी किस्त नशर की जाएगी, जिसके बाद प्रोग्राम को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए ऑफ एयर कर दिया जाएगा। इससे कबल 2021 और 2022 में भी दी कपिल शर्मा शो को छह माह के लिए आर्जी तौर पर ऑफ एयर किया गया था। वाज़ेह रहे कि दी कपिल शर्मा शो की टीम की जानिब से अब तक शो को आर्जी तौर पर बंद करने के हवाले से कोई तफसीलात सामने नहीं आए।